बहुत समय से गैर मुस्लिम भाइयों को मुस्लिमों के इस विश्वास का मजाक उड़ाते देख रहा हूं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद के 2 टुकड़े कर दिए थे। ये लोग कहते हैं कि मुसलमान बार बार Islam को सेंकने पर सही उतरने वाली जात बताते हैं, पर Islam में chand ke 2 tukde और नबी के साथ बिना किसी विमान के आसमान की सैर जैसी इन अवैज्ञानिक बातों के जरिए Islam भी झूठ और अंधविश्वास ही फैलाता है। पहली बात तो हम इन भाइयों से यही कहेंगे कि Islam को फैलाने के लिए अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करिश्मा दिखाने का सहारा नहीं लिया, बल्कि Islam फैला अपने बड़े नियमों के वजह से। लेकिन आप कुरान और हदीस पढ़ेंगे तो पाएंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करिश्मा न दिखाना भी कुफार की नज़रों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झूठे होने का सबूत था। और ये कुफार लोगों को ये कह कहकर भड़काया करते थे कि ये कैसा नबी है जो साधारण आदमियों की तरह बाजारों में घूमता फिरता है। अगर ये हकीकत में नबी होता तो अल्लाह ने इसके साथ एक फरिश्ता रखा होता और ये करिश्मा दिखाता। इस वजह से कुछ एक करिश्मा जो अल्लाह के हुक्म से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाए, वे एक तो इसलिए ताकि कुफार के इल्जाम को झुठलाया जा सके, और दूसरी वजह ये कि वे गैर मुस्लिम जो करिश्मा को ही खुदा मानते थे और सम्मोहन करने वाले जादूगरों के जादू के वजह से ही उन्हें खुदा का साथी मानने लगे थे, वे लोग भी अल्लाह के द्वारा किए गए सच्चे करिश्मा को देखकर ये जान ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का सच्चा साथ है। चांद के 2 टुकड़े करने के लिए भी कुफार मक्का ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत उकसाया और ये वादे किए कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं और सचमुच अल्लाह के रसूल हैं तो वे चांद को तोड़कर दिखा दें, फिर हम इनका नबी होना तस्लीम कर लेंगे और मुसलमान हो जाएंगे। अल्लाह और उसके नबी जानते थे कि कुफार के ये दावे और वादे सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झूठा साबित करने की नीयत से किए गए हैं, Islam कबूल करने की नीयत से नहीं। लेकिन यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई को दांव पर लगाया गया था। सो अल्लाह की मर्जी से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगलियों के इशारे से चांद के 2 टुकड़े करके अपनी सच्चाई का सबूत भी कुफार को दिया और कुफार का ये झूठ भी दुनिया के सामने ले आए कि चांद के टूटते ही वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नबी होना तस्लीम करके ईमान ले आएंगे। कुफार मक्का चांद के तोड़े जाने को जादू कहकर इस सच से इनकार करने लगे और न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने नबी तस्लीम किया, न मुसलमानों को यातनाएं देनी बंद की। बहरहाल चांद के 2 टुकड़े होने का ये वाकया सच्चा था, ये हम आज भी पूरे दावे से कहते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द्वारा चांद के तोड़े जाने की इस घटना ने कई साइंसदानों को भी साफ कर दिया जिनकी पुष्टि आज भी अंतरिक्ष विज्ञानी करते हैं। एक चांद को देखकर दुनिया में पहले की आबादियां उसे एक ठंडी रोशनी का पुंज समझती थीं, जैसे सूरज एक गर्म प्रकाश पुंज है और रोशनी को न छुआ जा सकता है, न ही तोड़ा जा सकता है। Islam से पहले चांद को कोई भी व्यक्ति ऐसी ठोस वस्तु नहीं मानता था जिसे स्पर्श किया जा सकता हो।
ये ख्याल 20वीं शताब्दी तक लोगों में बना रहा जब तक नील आर्मस्ट्रांग ने चांद पर उतरकर ये साबित न किया कि चांद मिट्टी और चट्टानों से बना एक विशाल उपग्रह है। लेकिन चांद के तोड़े जाने के वाकये से Islam ने 1400 साल पहले ही ये सिद्ध कर दिया कि चांद एक ठोस आकाशीय संरचना है। दो, पूरी दुनिया के लोगों में चांद को देवता या दैवीय शक्ति आदि मानने का भी चलन था Islam से पूर्व। लेकिन चांद को तोड़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सिद्ध किया कि चांद एक ठोस निर्जीव आकाशीय पिंड से अधिक कुछ नहीं और उसमें कोई दैवीय शक्ति नहीं और न ही वो कोई देवता है। दुनिया भर के अनेक गैर मुस्लिम अब तक चांद में दैवीय शक्तियों का वास समझते थे, लेकिन अपने इतिहास से लेकर आज तक मुस्लिमों ने ऐसा अंधविश्वास चांद के विषय में कभी नहीं रखा। तीन, चांद के तोड़ने के मुस्लिमों के इस दावे ने इस संभावना को भी दुनिया के सामने रखा कि यदि 1400 वर्ष पहले चांद को तोड़कर जोड़ा गया था तो इस बात के चिन्ह आज भी चांद की सतह पर मिलने
चाहिए। आज हमारे पास नासा द्वारा लिए गए चांद की सतह के कुछ तस्वीर हैं, जिनमें चांद की सतह पर एक विशाल दरार दिखाई पड़ रही है, जैसे किसी टूटी हुई चीज दोबारा जोड़कर रखने पर बन जाती है। हम जानते हैं कि विरोधी इस दरार के चंद्रमा की सतह पर होने के भी अलग अलग कयास निकालेंगे, पर चांद के टूटने की बात नहीं मानेंगे। पर Islam में चांद के टूटने के विश्वास का मजाक ये लोग तब उड़ा सकते थे जब चांद पर ऐसी कोई दरार न मिली होती। इस दरार के पाए जाने के बावजूद यदि लोग चांद के टूटने की संभावना पर विचार न करें तो इसे उन लोगों के पूर्वाग्रह का ही परिणाम कहा जाएगा। बहरहाल, जो लोग चांद के टूटने को Islam का अंधविश्वास साबित करना चाहते हैं, वे अपनी इस बात की चांद कभी नहीं टूटा था को सिद्ध करने का कोई प्रमाण नहीं दे सकते, लेकिन चांद टूटा था इस बात का एक बड़ा प्रमाण मुस्लिमों के पास अवश्य है।